आज का टॉबिक है बाई, सी, मौस, and well encoding. अगर हम बाई, सी, मौस की बात कर रही है. उसकी color, stick encoding, layer और mask layout के बारे में बात करेंगे. सबसे पहले polysilicon 2 के बारे में बात करते हैं. इसके जो polysilicon 2 है, इसकी जो stick encoding है, वो orange color की होती है, which is from me. stick से ऐसी color, color का difference है. color होते हैं, इनमें अलग-अलग, हर एक color हर चीज के लिए होता है. बाई, सी, मौस में polysilicon 2, जो orange color का होता है. इसका जो mask है, orange color के, जो rectangle होता है, जो diagonal lines होते हैं. लाइन का भी फरक है, किसी में ये up to down, right direction में होती है, किसी में left direction में होती है, किसी में straight होती है, सबका अलग-अलग है, वो उसके mask layout को represent करेगा. अगर आपको topic आता है, कि आपने by CMOS का एक mask layout बनाना है, तो आप in layout को चुनोगे, side जो की करवाई है, अगर आपको अधक stick encoding बनाना है, तो आप in layouts को चुनोगे. ये फर्क है, चिक है? अगर bipolar NPN transistor क्या होगा, उसको कैसे represent करेंगे? उसको represent करेंगे कुछ है swarm में. चीक है? एक जो हम transistor बनाएंगे, इसका arrow outward direction में होगा, ये क्योंकि ये NPN है, जो bipolar transistor को represent करेगा. इस तरह से इसे represent किया जाता है. और next है, P base of bipolar NPN transistor. P base, ठीक है? Bipolar NPN transistor, जो कि pink color का होगा. इसके कोई specific encoding नहीं होती है. लेकिन इसका mask layout जो होता है, एक pink color का box होता है. एक square box जो कि pink color का होगा. इस तांसे से represent करेंगे. next जो layer होती है, वो होती है buried, जो connection होते हैं. ठीक है न? buried collector होते हैं. और जो bipolar NPN transistor होते हैं. इसका pale green color होता है. इसका कोई strict encoding नहीं है. और इसका जो mask layout है, वो green color में yellow color के थोट छोटे से dots होते हैं. इस तरह ते से represent किया आता है. ये इसका layout है. ठीक है, अब next चलते हैं, देखिए N-type enhancement क्या होगी, bipolar के case में, bipolar के case में N-type enhancement जिसमें polysilicon 2 transistor है, polysilicon 2 की बात हो रही है ये. अब हम बात करते हैं इसके feature की, जैसे कि हमने last rank क्या था कि N-type enhancement किसमें की थी, N-most में की थी, उसका जो diagram था, उसमें ये वाली जो layer थी, ये वाली layer और ये वाली layer, ये दोनों कौन सी थी, red color की थी, लेकिन इसमें ये orange color की होगी, ठीक है, ये bias-li-most की बात हो रही है, जिसमे N-well encoding है, bias-li-most में N-well encoding, और two poly-silicon है, transistor, तो अब इसमें orange color की होगी, और इसका जो feature, ये stick है, feature stick, इसका जो symbol है, वो कुछ ही swarm में होगा, green और यहाँ पे भी पहले red थी, N-most में अब orange होगी, और यहाँ पे भी ये कुछ ही swarm में ही represent करेगा, ये चीज orange होगी, red वाली जो है, और ये green ही रहेगी, अब next द देखते है, P type enhancement, P type enhancement में क्या होगा, P type enhancement में देखिए, इसमें क्या है, कि ये जो symbol रहेगा, ये वाला जो symbol, yellow color की line और उसके ऊपर green color की outline होगी, चीक है और ये orange color का ही रहेगा इसमें yellow color की line ये sleeping liners पर green color की outline होगी और ये क्या orange color का ही रहेगा इस तरह से रिप्रेजन करते हैं इसका जो feature symbol है ये जो boxes है वो yellow color की होगे बीच में orange color की standing line जो gate को रिप्रेजन करेगी तो ये भी इसका जो symbol है feature symbol इस तरह से रिप्रेजन किया जाता है योकि orange color का होता है ये चीज ये भी orange की होती है चीक है ये वाली और ये भी orange का होता है ये orange को रिप्रेजन करता है क्योंकि हम पाए सीमोस की बात कर रहे हैं और इसका जो stick and polysilicon है इसको 2 है उसका जो first symbol हमने किय ये क्या था ये क्या था वो orange color में था stick and coding भी और उसकी mask layout भी orange color में थी ठीक है इस तरह से रिप्रेजन किया जाता है और इसके नीचे देखिए अगर enhancement है तो इसके ऊपर एक ये line होगी ठीक है demarcation line और अगर P की बात कर रहे हैं तो इसके नीचे एक demarcation line होगी ये difference है इनमे Thank you Thank you for watching this video और जाधा updating videos के लिए आप हमारे channel learn and grow पर हमें subscribe कर सकते हैं Thank you